ये देखिए कितने स्वादिष्ट और टेस्टी हमारे लड्डू दिख रहे हैं। कोई देख के कह सकता है कि ये हमने घर पे बनाए हैं। लग रहे हैं ना ये बिल्कुल मार्केट जैसे। Hello friends, welcome back to my YouTube channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे motichur ke laddu. इसे बनाने के लिए ना तो हमें झारे की ज़रूरत है, ना बूंदी की और ना ही बेसन की। फिर भी हमारे लड्डू मार्केट से भी स्वादिष्ट बनेंगे, वो भी कम मेहनत में। तो चलिए बनाते हैं motichur ke laddu. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये देखिए, यहाँ पर मैंने एक कप चने की दाल ली है। इसे मैंने दो घंटे के लिए अच्छे से पानी में भिगो कर ले लिया है। ये मैंने एक कप चने की दाल ली है, लगभग ये 200 ग्राम के करीब है। इसी दाल से बेसन भी बनता है और इसी दाल से हमारे motichur ke laddu भी बनते हैं। तो आज हम डायरेक्ट दाल से ही motichur ke laddu बनाएंगे। सबसे पहले हम इस दाल को मिक्सर के जार में अच्छे से पीस लेंगे। पीसते समय हमें इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं इस तरीके से दरदरी दाल हमें पीस लेनी है। हमें इसे ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा ही हम इसे पीस लेंगे। ये देखिए, पिसी हुई दाल को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। इसी तरीके से मैंने सारी दाल को पीस के तैयार कर लिया है। हमें इसमें और कुछ भी नहीं मिलाना है। बस आप देख सकते हैं इस तरीके के हमें छोटे-छोटे बड़े बनाकर इसे तेल में अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो चलिए हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें मैंने तेल डाल दिया है। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखनी है और इस तरीके के छोटे-छोटे बड़े बनाकर हम तेल में डालते जाएंगे। आप देख सकते हैं तेल में बबल्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। इतना ही गर्म हमें तेल रखना है। तेल को हमें ज़्यादा गर्म बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए, इस तरीके से जितने भी बड़े आप डाल सकते हैं उतने बड़े आप इसमें डाल दीजिए। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखनी है। तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने इतने बड़े इसमें डाल दिए हैं। अब हम इन्हें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। पर हमें याद रखना है, हमें इसका कलर चेंज नहीं होने देना है। बस दो से तीन मिनट के लिए हम इन्हें अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं दो मिनट बाद हम तुरंत इन्हें झारे से निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। इतना कलर आप कर सकते हैं, हमें इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए, अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरीके से हम बाकी के बड़े भी तेल में डाल देंगे।
हम इन्हें भी दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। हम इसका कलर चेंज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये देखिए, ये भी अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम एक पैन में एक चम्मच घी डाल देंगे। घी को अच्छे से मेल्ट होने देते हैं। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। घी अच्छे से मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें मिक्स ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। इन्हें हम लड्डू में डालने वाले हैं। इन्हें हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमारे बड़े बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं ये अंदर तक बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इन्हें थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे। इसके बाद हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। ये देखिए, बड़े ठंडे हो चुके हैं और इनके मैंने बीच से दो टुकड़े कर दिए हैं ताकि हमें इसे पीसने में आसानी हो। तो चलिए अब हम इसे पीस लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से दानेदार हमें पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। आप देख सकते हैं इसी तरीके से हमें सारे बड़ों को पीस लेना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं मैंने सारे बड़ों को आसानी से पीस लिया है और ये देखिए हमारा मिश्रण कितना दानेदार बनकर तैयार है। बिना बूंदी के भी हमने बहुत ही अच्छे से दानेदार मिश्रण बनाकर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इसके लड्डू बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी शक्कर। ये मैंने वो उसी कटोरी का इस्तेमाल किया है जिस कटोरी से मैंने चने की दाल ली थी। आप जितनी कटोरी चने की दाल लेंगे उतनी ही कटोरी आपको चीनी भी लेनी है। अगर आपको लड्डू कम या ज़्यादा मीठे पसंद हैं तो आप शक्कर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम उसी कटोरी से आधा कटोरी पानी इसमें डाल देंगे। गैस हम ऑन करेंगे। गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखनी है और अब हम शक्कर को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। ये देखिए, दो से तीन मिनट बाद हम देखेंगे हमारी शक्कर अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब हमें इसकी चाशनी लेनी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं हमें इस तरीके की आधे तार की चाशनी लेनी है। आप देख सकते हैं इसमें आधा तार आ रहा है। इसी तरीके की आपको चाशनी तैयार कर लेनी है। अब हम इसमें डालेंगे दो पिंच ऑरेंज फूड कलर। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। गैस की फ्लेम हमें एकदम लो कर देनी है। अब हम इसमें हमने जो दाल का पाउडर बना के तैयार कर लिया है इसे इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें जो हमारी चाशनी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए।
ये देखिए, हमने बहुत ही अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर। अगर आप चाहे तो जायफल पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या अपने पसंद का कोई इसेंस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे और इसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे इसी तरीके से ठंडा होने देंगे। इस तरीके से ये ठंडा भी हो जाएगा और इसमें शक्कर भी अच्छे से ऑब्ज़र्व हो जाएगी। ये देखिए, हमारा मिश्रण अब बहुत ही अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। तो चलिए अब हम लड्डू बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए, लड्डू के ऊपर चिपकाने के लिए मैंने यहाँ पर किशमिश लिए हैं। अगर आप चाहे तो मगज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हम थोड़ा सा मिश्रण हाथों में लेंगे और दोनों हाथों की मदद से इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए हम लड्डू बना लेंगे। इसके ऊपर हम एक किशमिश रख देंगे और इसे फिर से एक बार अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए, बड़ी ही आसानी से ये बन जाते हैं। ये देखिए, कितनी आसानी से हमने लड्डू बनाकर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छा और टेस्टी सुंदर दानेदार हमारा लड्डू बन गया है। एक और मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। इस तरीके से हाथों में थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और दूसरे हाथों की मदद से हम दबाते हुए लड्डू बना लेंगे। इसके ऊपर हम एक एक किशमिश लगाते जाएंगे। अगर आप चाहे तो इसकी जगह पर काजू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप बिना कुछ लगाए भी ऐसे ही लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए कितना दानेदार हमारा लड्डू बनकर तैयार है। इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लिए हैं। इन्हें मैंने पेपर कप में रखा है। देखने से कोई कह नहीं सकता कि इन्हें हमने बिना बूंदी बिना बेसन के बड़ी ही आसानी से बनाकर तैयार कर लिया है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। और आपके लड्डू कैसे बने आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.